तो hello everyone and welcome to my channel WHEELZ. तो गाइस वीडियो का टाइटल देख के आप लोगों को पता चल ही चुका होगा कि आज हम लोग किस गाड़ी के बारे में बात करने वाले हैं। तो ये है आप लोगों का यामाहा की MT-15 version 2.0, जिसे कि रिसेंटली ही इंडिया में लॉन्च किया गया है। एंड आज के इस वीडियो में हम लोग इस गाड़ी के बारे की प्राइसिंग, क्या क्या इसमें चेंजेस देखने को मिलेंगे, क्या क्या आप लोगों को इसमें न्यू फीचर मिलेंगे एंड किसकी जो है ये कंपटीशन होगी इंडियन मार्केट में, इन हर चीज़ के बारे में डिटेली बात करेंगे। इसलिए इस गाड़ी के कंप्लीट review वीडियो को जानने के लिए आप लोग प्लीज़ इस वीडियो को पूरी तरह से देखिए एंड एंड तक देखिए। गाड़ी का review शुरू करने से पहले अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं एंड पहली बार के लिए आए हैं तो प्लीज़ गाइज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे एंड ऐसे ही अमेजिंग वीडियो जो है वो आगे भी आप लोग हमारे चैनल पे देख सकें। तो ये जो बाइक की जो बेसिक डिज़ाइन है ये एक स्ट्रीट नेकेड बाइक है आप लोगों के लिए एंड ये जो है आप लोगों को लॉन्च की गई है at a price of one lakh sixty thousand. जी हाँ दोस्तों, एक लाख साठ हज़ार एक शोरूम प्राइस इस गाड़ी की मैं बात कर रहा हूँ, जिस प्राइस पे इस गाड़ी को लॉन्च किया गया है इस जापानीज मैन्युफैक्चरिंग के द्वारा। एंड इसमें जो चेंजेस किए गए हैं वो आप लोगों को कुछ cosmetic changes and mechanical changes जो है इस गाड़ी में देखने को मिलेंगे। सबसे पहले अगर इसकी जो इंजन है उसकी बात करें, इसमें आप लोगों को सेम इंजन मिलता था जो पहले प्रीवियस गाड़ी में भी मिलता था। वो आप लोगों का जो है 155 सीसी का single cylinder liquid cooled engine है, जो कि आप लोगों को 18.4 हॉर्स पावर प्रोवाइड करता है एट 10,000 आरपीएम एंड जो आप लोगों को जो टॉर्क प्रोवाइड करता है वो आप लोगों का 14.1 न्यूटन मीटर ऑफ टॉर्क है एट 7500 आरपीएम। ये इंजन आप लोगों का जो पेयरअप किया गया है ये आप लोगों का 6 स्पीड गियर बॉक्स के साथ पेयरअप किया गया है आप लोगों के लिए। अब बात करें इस गाड़ी के चेंजेस की, तो Yamaha MT-15 में आप लोगों को जो है अपसाइड डाउन फ्रंट फॉक्स मिलेगा, जो कि आप लोगों को अब फिनिश आएगा गोल्डन कलर में एंड साथ ही साथ इसमें जो है आप लोगों को 37 एम एम का इनर ट्यूब प्रोवाइड किया गया है इस गाड़ी में। इसी के साथ साथ यामाहा ने जो है इसके जो MT-15 box section swing arm है उसे रिप्लेस करके एक Moto G P inspired aluminium swing arm जो है इस गाड़ी में यूज़ किया है, जो गाड़ी को लुक को काफ़ी ज़्यादा एनहांस करता है। साथ ही साथ आप लोगों को जो है the all new Yamaha MT-15 version 2.0 में आप लोगों को अब एक newly designed fully digital LCD display and साथ ही साथ दो न्यू कलर ऑप्शन जो है वो भी इस गाड़ी में इंट्रोड्यूस किए गए हैं। एक है आप लोगों का can storm and दूसरा जो है आप लोगों का रेसिंग ब्लू। एंड पहले के जो कलर अवेलेबल थे आप लोगों का वो रहेगा, जैसे कि आप लोगों का आइस फिलो वेरमिलो एंड साथ ही साथ मेटालिक ब्लैक कलर, ये दो कलर भी आप लोगों का अवेलेबल रहेगा। और टोटल आप लोगों को इस गाड़ी में जो है चार कलर ऑप्शन प्रोवाइड किए गए हैं।
जो इसके प्रीवियस मॉडल थे उसके कंपैरिजन में इसकी जो न्यू प्राइस है वो आप लोगों को थर्टीन थाउज़ेंड ज़्यादा महंगा पड़ेगा। इसकी जो एक्स शोरूम प्राइस है, एक्स शोरूम प्राइस दिल्ली की मैं बात कर रहा हूँ, वो आप लोगों का है one lakh sixty thousand ex showroom price इस गाड़ी का। तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना इन्फॉर्मेशन था इस गाड़ी के बारे में। मैं उम्मीद करता हूँ कि अब आप लोगों को इस गाड़ी की जो सारी जानकारी है वो मिल चुकी होगी। अगर आप लोग फिर भी इस गाड़ी के बारे में और कुछ पूछना चाहते हैं और कुछ जानना चाहते हैं तो कमेंट में जाकर मुझसे पूछ सकते हैं। मैं आप लोगों के सवालों के जवाब जो है वो आप लोगों को कमेंट में दे दूँगा। अगर आप लोग किसी और गाड़ी के बारे में कुछ जानना चाहते हैं, किसी और गाड़ी का review वगैरह देखना चाहते हैं, तो वो भी आप लोग कमेंट में जाके मुझे बता सकते हैं। मैं उन गाड़ियों का review वीडियो बना के आप लोगों के लिए अपने चैनल में ज़रूर डाल दूँगा। तो फाइनल गाइज अब इस वीडियो को एंड करने का वक्त आ चुका है। तो thank you everyone for watching this video and good bye.